नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। Bihar सरकार ने खनन पर रोक लगा दिया है। बात बालू की खनन का कर रहे हैं। बालू के अवैध खनन को लेकर लगातार मामला सामने आता रहा है, जिसको लेकर सरकार सख्त है। आपको बता दें कि सुपौल में कुछ लोग अपने खेत से बालू निकाल रहे थे, खनन कर रहे थे। इसके बाद पुलिस प्रशासन ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इस गिरफ्तारी के बाद वहां का माहौल बिगड़ गया है और Bihar सरकार के मंत्री नीरज बबलू ने वहां पे पहुंचकर थानाध्यक्षों की क्लास लगा दी है। आपको बता दें कि लगातार Nitish कुमार के शासन प्रशासन व्यवस्था पर सवाल उठते रहते हैं। अब इस क्रम में जब नीरज कुमार बबलू ने Nitish कुमार के उस फैसले को ललकारा है और सीधे तौर पे कहा है कि अगर बालू निकालने की जो बातें हैं वो किसने आपको बताई और बालू निकालने से किसने रोकने को कहा था आपको, लोग अपने प्राइवेट जमीन में निकाल रहे हैं तो आप उसे गिरफ्तार कैसे कर सकते हैं। सीधे तौर पर उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री जी ने अगर ऐसा चिट्ठी जारी किया है तो आप वो चिट्ठी दीजिए मुझे, मैं मुख्यमंत्री से जाकर बात कर लूंगा। इन तमाम बातों को लेकर वहां के थानाध्यक्ष लगातार सफाई देते हुए नजर आ रहे हैं और सीधे तौर पे कहें तो बालू माफिया का जो खेल चल रहा था उस खेल में कहीं ना कहीं अब विधायक जी लगातार विफल गए हैं और Nitish कुमार पर ही विफल पड़े और कहा कि अगर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार ऐसी बातें कर रहे हैं तो आप वो चिट्ठी मुझे दीजिए, मैं Nitish कुमार से जाकर बात करूंगा कि थाने में कुछ दलाल हैं जिसकी वजह से आप लोग ये काम कर रहे हैं। आपको बता दें ये मामला लगातार प्रकाश में आता रहा है कि थाना दलालों के द्वारा चलाया जा रहा है। अब कहीं ना कहीं Bihar सरकार के मंत्री ने इस बात को कह दी है। ये बड़ी खबर है क्योंकि Bihar सरकार के मंत्री जब थाने में दलाल की बात कर रहे हैं उनको भी पता है कि थाने में किस प्रकार से दलाली की जाती है और कितने लोग इस थाने में बैठे हुए हैं जो दलाली करके थाना को भ्रष्ट कर रहे हैं, पुलिस प्रशासन को पैसे देकर पैसे की लेन देन के बदौलत कार्य कर रहे हैं। साथ ही बालू के निकासी के मामले में उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि बालू के निकासी में प्राइवेट जमीन में कोई अपना बालू निकाल सकता है अगर उस पर सरकारी बालू नहीं रखा हुआ है तो। और साथ ही उन्होंने कहा कि सरकारी जमीन को छोड़कर बाकी सभी जगहों से जिनके खेत में बालू है वो अपना निकासी कर सकते हैं। आप ये वीडियो देखिए किस तरीके से वो Nitish कुमार और उनके सरकार, उनके पुलिस प्रशासन पर विफल रहे हैं।
इतना बड़ा जुल्म कैसे करते, इतना बड़ा काम करते कैसे आप लोग? कौन करता है इसको ये बताइए। आपके थाने में दस को पांच को दलाल बैठा हुआ है, कैसे दलाल सभी सब काम करवाता है लोगों से?
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी।
पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।